हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे waaree renewables की। पाँच परसेंट के अपर सर्किट के साथ बंद रहा, पिछले दो तीन दिन में लगातार अपर सर्किट में रहा है। आगे क्या हो सकता है वो हम देखेंगे। सबसे पहले दोस्तों, अगर आप नए हैं इस चैनल के ऊपर और अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तो waaree renewables के अंदर हम डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं और टेक्निकल चार्ट जो है काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। जब ये यहाँ पर था पच्चीस सौ रुपये के आसपास, तभी मैंने बोला था कि इसके अंदर जो है नीचे जा सकता है, क्योंकि वीकली चार्ट के ऊपर ये जो है इसके अंदर एमएसीडी का इस तरीके से बेरिश क्रॉसओवर हुआ था। अभी भी वो वीडियोस मौजूद है, अभी हम उसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। और तब कई लोगों को फ़ायदा भी हुआ होगा, हमें कुछ कमेंट्स भी आए थे, यहाँ पर कई लोगों ने प्रॉफिट बुकिंग भी की और नीचे में शायद खरीदा भी होगा। अब यहाँ पर अभी देखिए लगातार अपर सर्किट है। अब यहाँ पर ज़रा देखें, इसका पहला रजिस्ट्रेशन एरिया जो है यहाँ पर हो सकता है, जहाँ पर यह टिक किया हुआ है, जो कि सत्रह सौ तैंतालीस के आसपास है। ये पहला रजिस्टर नहीं, इससे पहले भी कुछ रजिस्ट्रेशन हो सकते हैं जो कि यहाँ पर एक है। अभी वो लेवल भी हम देखेंगे, क्योंकि यहाँ पर इसने जब ये तेज़ी आई थी उसके बाद ये करेक्शन स्टार्ट हुआ था पहली बार, तब यहाँ पर इसने सपोर्ट लिया था और अच्छा खासा सपोर्ट सत्रह सौ तीस चालीस के आसपास, उसके बाद एक अच्छा खासा पच्चीस सौ रुपये के आसपास गया था। तो बड़ा रजिस्टर अभी ये लेवल बना हुआ है। उससे भी पहले यहाँ पर एक ये जो तेज़ी आ रही थी तब एक जो है इसने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन फेस किया था, उसके बाद एक अच्छा खासा करेक्शन आया था, प्रॉफिट बुकिंग आई थी, थोड़ा कंसोलिडेशन हुआ था, उसके बाद ये तेज़ी आई थी। और ये लेवल है, यहाँ पर आप इसको देखें तो सोलह सौ तीस चालीस के आसपास का ये लेवल जो है सोमवार को ही वहाँ पर जाने की संभावना रह सकती है अगर ऊपर खुला तो, और वो भी सब कुछ बढ़िया रहा, बाजार का साथ रहा तो। तो यहाँ पर भी इसको रजिस्ट्रेशन का सामना करना पड़ सकता है। और अभी थोड़ी सी दिक्कत क्या दिख रही है वो हम देखेंगे, वो है इसका वॉल्यूम। ये यहाँ पर ज़रा देखें, आ, अपने अगर आप हमारे रेगुलर व्यूअर्स हो गए तो आपको पता होगा कि पहले वॉल्यूम अभी दो तीन दिन पहले की बात है, पाँच पाँच लाख के आसपास का वॉल्यूम था, फिर तीन लाख के आसपास का रहा। आज मतलब कि शुक्रवार को तो सिर्फ ये एक लाख और तेईस हज़ार के आसपास का रहा। थोड़ा सा वॉल्यूम के अंदर कमी आ रही है, ये चीज़ यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कत जैसा लग रहा है, मतलब कैसा लग रहा है कि थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग की संभावना रह सकती है। और क्यों आ सकती है प्रॉफिट बुकिंग, क्योंकि अगर एक बात देखें तो जिन्होंने नीचे में यहाँ पर लिया तो हो सकता है कि जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स हो वो आगे मुनाफा वसूली भी कर सकते हैं, क्योंकि लगातार पाँच दिन अपर सर्किट जैसा माहौल रहा। तो अगर इतने तीन चार दिन में छोटे समय में अगर अच्छा खासा इस तरीके से तेज़ी आती है, मुनाफा मिलता है, तो वो सेल भी कर सकते हैं, जाहिर सी बात है। पहले तो यहाँ पर आप देखें, दो महीने के पहले की, एक महीने से भी ज़्यादा हुआ और दो महीने के आसपास की बात है। यहाँ पर मैंने बोला था कि ये साढ़े सोलह सौ तक जा सकता है, वहाँ पर सपोर्ट ले सकता है। एक बार वहाँ पर सपोर्ट भी लिया था। यहाँ पर भी बात की थी कि ये दो हज़ार के आस से नीचे जा सकता है जब ये ऊपर था। यहाँ पर भी बात की थी कि दो हज़ार टूट सकता है। तो ये जो टेक्निकल चार्ट होते हैं काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। क्यों ऐसा बोला था वो भी हम देखेंगे। हम ज़्यादा अगर डेटा के साथ चलते हैं तो ज़्यादा बेहतर रह सकता है। अब यहाँ पर ज़रा देखें, पंद्रह मिनट का चार्ट है, तीन दिन की अगर बात करें, चार दिन की भी, यहाँ पर आपको ठीक से शायद दिखाई नहीं दे रहा होगा, लेकिन ये वॉल्यूम ज़रा देखें, वॉल्यूम के बाद से तब भी अच्छा वॉल्यूम था, यहाँ पर भी अच्छा खासा वॉल्यूम शुरुआत में ही जब ये तेज़ी आनी स्टार्ट हुई थी, यहाँ पर भी अच्छा वॉल्यूम था। लेकिन यहाँ पर ज़रा देखें शुक्रवार को क्या हुआ था, बिल्कुल एक यहाँ से और ये इस मुकाबले अगर देखें तो कम वॉल्यूम।
इसी वजह से कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि थोड़ी सी थकान महसूस हो रही है। तेज़ी आती है तो अच्छी बात है, लेकिन ऊपर में थोड़ा सा अगर ये वॉल्यूम अगर ज़्यादा बेहतर रहे तो ज़्यादा बेहतर रह सकता है, क्योंकि अभी ऐसा लग रहा है कि फॉलो बाइंग नहीं आ रही। अब यहाँ पर हम देखें एक ट्रेंड लाइन की बात करें तो ब्रेकआउट कहाँ पर हो सकता है, तो ये लोअर हाई की ट्रेंड लाइन है, इसको आप देखें यहाँ तीन हज़ार के आसपास का जो हाई बनाया था, उसके बाद एक यहाँ पर हाई बनाया था पच्चीस सौ रुपये के आसपास का, फिर यहाँ पर लगातार ये इस ट्रेंड लाइन को तोड़ने की कोशिश हो रही थी। अब इस हफ्ते का जो हाई है उससे थोड़ा सा ऊपर, यानी कि मुझे ऐसा लग रहा है कि साढ़े सोलह सौ से ऊपर इस लेवल को अगर वहाँ पर वीकली चार्ट के ऊपर ये क्लोजिंग दे देता है तो स्ट्रेंथ वापस आ सकती है, ऐसा लग रहा है कहीं ना कहीं। ये लेवल जो कि पाँच हफ्ते का मूविंग एवरेज है उसके आसपास है, उसके बाद का एक लेवल है अठारह सौ के आसपास का, लेकिन इन दोनों ही मूविंग एवरेज के अंदर भी वीकली चार्ट के ऊपर थोड़ा सा जो है चेंजेस होते रहते हैं, तो ये थोड़ी सी नीचे आ सकती है। अब ये नीचे आ रही है तो तकरीबन तकरीबन ये साढ़े सोलह सौ से सत्रह सौ का जो लेवल है वहाँ पर अगर नेक्स्ट वीक के अंदर फ्राइडे तक अगर वहाँ पर क्लोजिंग दे देता है तो जो स्ट्रेंथ है वो वापस आ सकती है। इस ट्रेंड लाइन का अगर ब्रेकआउट होता है तो तेज़ी जो है वापस आ सकती है और अठारह सौ से दो हज़ार तक जाने की इसकी संभावना रह सकती है। लेकिन इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करना तब की बात है, पूरे हफ्ते की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं। ऊपर जाए उसके बाद वापस से नीचे चला आए तो बात अलग है, बाकी उसके ऊपर जाए और फ्राइडे तक अगर वहाँ पर क्लोजिंग दे दे तो अच्छा रह सकता है, ऐसा लग रहा है। और जैसे कि हमने बात की अभी वॉल्यूम के अंदर थोड़ी सी कमी दिख रही है। वीकली चार्ट के ऊपर हम देखें तो यहाँ पर ये इक्कीस वीक का मूविंग एवरेज भी, ये भी लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अभी सत्रह सौ छिहत्तर के आसपास का दिख रहा है, इसके अंदर भी अगले हफ्ते थोड़ा सा चेंजेस हो जाएगा। ये लेवल क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये जो इसके अंदर एक अच्छी खासी मल्टी बैगर बना था तब से लेकर अब तक ये जो है इसके नीचे गया ही नहीं था। अगर आप देखें यहाँ पर इसने सपोर्ट लेने की कोशिश की थी, फिर यहाँ पर लगातार ये सपोर्ट ले रहा था, उसके बाद ये इसने तोड़ा दो तीन हफ्ते पहले ही। अब ये लेवल जो पहले सपोर्ट था अब ये रजिस्टेंस का काम कर सकता है, लेकिन हाँ इस लेवल को ये जब भी पार करेगा उसके बाद एक अच्छी तेज़ी की संभावना रह सकती है। अभी ये सत्रह सौ छिहत्तर के आसपास है, आने वाले समय में ये थोड़ा सा नीचे भी आ सकता है। यहाँ पर अभी देखें वीकली चार्ट के ऊपर बुलिंजर बैंक, तो यहाँ पर अभी निचली लाइन जो है इसकी बिल्कुल वहीं पर इसने सपोर्ट लिया। उसके बाद जो है अब इसका 21 वीक का मूविंग एवरेज ये पार हो जाता है, यानी कि साढ़े सोलह सौ, सत्रह सौ और ये साढ़े सत्रह सौ, फिर ये दो हज़ार तक जाने की संभावना रह सकती है, जैसे कि हमने बात की, क्योंकि इसकी बुलिंजर बैंक की वीकली चार्ट के ऊपर मिडिल लाइन दो हज़ार के आसपास है या फिर उससे थोड़ा सा ऊपर। तो अगर सब कुछ बढ़िया रहता है तो वहाँ तक जा सकता है, लेकिन बीच में उसको रजिस्ट्रेशन का सामना करना पड़ सकता है। साथ साथ जैसे कि हमने बात की वॉल्यूम को, वॉल्यूम इंक्रीज रहना ज़रूरी है, यह तो यहाँ पर दिख ही रहा है, क्योंकि सिर्फ इतने सवा लाख के आसपास की जो है वॉल्यूम रहा शुक्रवार को, तो मतलब कि फॉलो बाइंग जब तक नहीं आती तब तक इसके अंदर और तेज़ी की संभावना कम रह सकती है। और यहाँ पर भी अगर देखें डेली चार्ट के ऊपर बुलिंजर बैंक, तो इसकी जो मिडल लाइन है सत्रह सौ रुपये के आसपास है। तो अगर सब कुछ बढ़िया रहता है तो कम से कम यहाँ तक जाने की संभावना रह सकती है। सोमवार के दिन अगर देखें तो साढ़े सोलह सौ के आसपास, सोलह सौ तीस, साढ़े सोलह सौ वो लेवल पार होता है तो फिर यहाँ पर इसको रजिस्ट्रेशन का सामना करना पड़ सकता है। और जैसे कि हमने बात की अगर ये लेवल पार हो जाता है तो इस डेली चार्ट के ऊपर बुलिंजर बैंक की ऊपरी लाइन दो हज़ार के आसपास है। अब ये दो हज़ार पचहत्तर है, लेकिन अब ये थोड़ी थोड़ी नीचे आ रही है, तो आने वाले दिनों में दो हज़ार तक जा सकती है। तो अगर ये सब लेवल पार हो जाते हैं, खास करके साढ़े सोलह सौ से लेकर एक राउंड फिगर नंबर देखें, साढ़े सोलह सौ से साढ़े सत्रह सौ का ये जोन अगर पार हो जाता है तब जो है ये दो हज़ार तक जा सकता है, ऐसा लग रहा है। अदरवाइज यहाँ तक आने के बाद वापस से थोड़ा कंसोलिडेशन या फिर प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। वैसे मीडियम टू लॉन्ग टर्म की बात करें तो एक तेज़ी की संभावना रह सकती है, लेकिन हाँ शॉर्ट टर्म में इसके अंदर जो है वॉलेटिलिटी ये रह सकती है ऊपर नीचे।
और यहाँ पर भी अगर देखेंगे एमएसीडी को डेली चार्ट के ऊपर, तो भी यहाँ पर दिख रहा है कि एक एमएसीडी का बुलिश क्रॉसओवर होने की तैयारी दिख रही है। अगर सब कुछ बढ़िया रहता है, यहाँ 21 दिन का मूविंग एवरेज जो कि 1676 है, अगर ये लेवल पार हो जाता है तो यहाँ पर इस तरीके से एमएसीडी का बुलिश क्रॉसओवर हो सकता है। उसके बाद एक और भी तेज़ी की संभावना रह सकती है, लेकिन ये लेवल पार हो तब की बात है। उसके लिए सबसे पहले क्या हमने बात की कि ये वॉल्यूम ये इंक्रीज होना ज़रूरी है, क्योंकि ये पिछले दिनों के मुकाबले काफ़ी कम यहाँ पर दिख रहा है। और यहाँ पर हमने बात की थी वीकली चार्ट के ऊपर भी अगर देखें, जब ये यहाँ पर था 2500 के आसपास, तब ये बेरिश क्रॉसओवर हुआ था, तभी मैंने बोला था कि इसके अंदर गिरावट आ सकती है और गिरावट आई भी। इसके पीछे कुछ यहाँ पर आप देख सकते हैं टेक्निकल चार्ट काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। साथ साथ बाजार ने जो है पहले से ही प्रिडिक्ट कर लिया था, इसके क्वार्टर वन के रिजल्ट तो बाद में आए, गिरावट पहले शुरू हो गई थी। तो टेक्निकल चार्ट जो होता है काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। क्वार्टर वन के रिजल्ट तो अभी अभी आई, लेकिन ये बात जो एक एक हफ्ते की ये कैंडल है, काफ़ी दिन पहले ये हुआ था। उसके बाद लगातार गिरावट रही। अब ये कुछ लेवल्स को पार कर देता है, फिर जो है ये अभी रेड कलर के बार्स बड़े बन रहे हैं, फिर धीरे धीरे ये छोटे बनने शुरू हो गए और वापस से इसके अंदर भी इस तरीके से अगर एक बुलिश क्रॉस ओवर हो जाता है, फिर एक और अच्छी तेज़ी की संभावना रह सकती है, लेकिन उसमें वक्त लग सकता है क्योंकि ये वीकली चार्ट है, एक एक कैंडल जो है पूरे एक हफ्ते की कैंडल है। और आगे हम देखें यहाँ पर आरएसआई को तो 40 के आसपास पहुँच चुका है। पिछले समय में यहाँ पर था 22 के आसपास, तभी हमने बात की थी कि बाउंस बैक आ सकता है कभी भी, कब आएगा वो देखना बनता है, क्योंकि कई बार मैंने बोला कि थोड़ा थोड़ा कर कर खरीदना और थोड़ा थोड़ा कर कर बेचना वो एक अच्छी स्ट्रेटेजी रह सकती है, उससे रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अच्छा रह सकता है। कुछ लोगों ने उसका फ़ायदा भी उठाया होगा, हमें कुछ कमेंट्स भी आए हैं, क्योंकि अगर फॉर एग्जांपल किसी को अगर 10 शेयर लेने हैं तो आप तीन तीन कर कर ले सकते हैं, पाँच पाँच कर कर ले सकते हैं। अभी की बात नहीं हो रही है, जब ये यहाँ पर था तब की बात हो रही है, और किसी ने लिया भी होगा और उसको फ़ायदा भी हुआ होगा। अब यहाँ पर इसका आर एस आई चालीस के आसपास है, तो थोड़ा थोड़ा सा न्यूट्रल कंडीशन में पहुँच चुका है। क्या ये इसको पार करता है नहीं, वो देखना बनता है इक्कीस दिन के मूविंग एवरेज को, और इसके अंदर भी डेली चेंजेस होते रहते हैं। तो यहाँ पर अब इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस देखें, उससे पहले यहाँ पर 21 दिन का मूविंग एवरेज, इसको पार करना क्यों ज़रूरी है, क्योंकि ये भी ज़रा देख लें कि ये जब एक बार तेज़ी आई थी, बाउंस बैक आया था, तब से लेकर उसके बाद जब इसने इसके अंदर इसको तोड़ा नीचे की तरफ, यहाँ से लेकर यहाँ तक इसके ऊपर जा नहीं पाया, बार बार इसके ऊपर यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर जाने की कोशिश हो रही थी, लेकिन जा नहीं पा रहा। लेकिन अगर इसके ऊपर निकल जाए और वहाँ पर सिर्फ 2-3 दिन भी टिके, फिर जो है स्ट्रेंथ वापस आ सकती है। उसके बाद जैसे कि हमने बात की, ये 1800 से 2000 तक जाने की इसकी संभावना रह सकती है अगर इस लेवल को पार हो जाता है तो। और अब इसके सपोर्ट और रजिस्ट्रेशन हम देख लेते हैं जो कि काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। 1577 का प्राइस है। सोमवार की अगर ट्रेडिंग रेंज की बात करें तो नीचे में मुझे ऐसा लग रहा है कि 1515 और ऊपर में जो है तकरीबन 1650 ये एक रेंज रह सकती है। सर्किट लिमिट हालांकि पाँच ही परसेंट का है। अब यहाँ पर ज़रा देखिए 1577 का प्राइस है। अब इसके जो है थोड़े से शॉर्ट टर्म के सपोर्ट हम देखें तो जैसे कि पहला 1515, उसके बाद जो है 1450 के आसपास का जोन और उसके नीचे जो है 1380 का आसपास का जोन। तो ये इसके सपोर्ट दिख रहे हैं शॉर्ट टर्म की अगर बात करें। रजिस्ट्रेशन की बात करें तो पहला रजिस्ट्रेशन डेफिनेटली इसका 1630 से लेकर 1650 का जोन, उसके बाद जो है तकरीबन 1720 से लेकर सत्रह सौ पचास का जोन, और उसके ऊपर एक रजिस्टेंस दिख रहा है वो है अठारह सौ रुपये के आसपास का जोन। तो ये इसके शॉर्ट टर्म के रजिस्टेंस दिख रहे हैं। अठारह सौ को पार करता है उसके बाद ये दो हज़ार तक जाने की इसकी संभावना रह सकती है। तो सोमवार को वापस से इसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। और जैसा कि मुझे लग रहा है कि अगर ये साढ़े सोलह सौ सोलह सौ तीस से साढ़े सोलह सौ तक अगर जाता है तो वहाँ से प्रॉफिट बुकिंग की संभावना रह सकती है अगर वॉल्यूम के अंदर इंक्रीज वॉल्यूम इंक्रीज नहीं रहा तो। वॉल्यूम अगर अच्छा रहता है तो इस लेवल को वहाँ पर टिकता है तो ये और ऊपर जा सकता है। अदरवाइज क्योंकि थोड़ा सा वॉल्यूम कम है तो यहाँ पर इसके अंदर मुझे ऐसा लग रहा है कि प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। सो सोमवार को वापस से हम चर्चा करेंगे। तब तक के लिए अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है, अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो सब्सक्राइब जरूर कर लें हमारे चैनल को। आप हमारे दूसरे वीडियोस को भी देख सकते हैं, शेयर भी जरूर करें अपने दोस्तों के साथ। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेच्योरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाई, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.